नमस्कार, हार्दिक अभिनंदन दिसंबर 2023 के masik rashifal में। आज आपको जानकारी दूंगा कि कैसा रहेगा मेष राशि के लिए पूरा का पूरा महीना। आपने थंबनेल तो पढ़ ही लिया, उसमें लिखा है आपके जीवन में कुछ बहुत बड़ा होने वाला है। जी हाँ, बड़ा होने वाला है, होना भी चाहिए। ग्रह गति है, हमारे जीवन को प्रभावित करती है, शुभ रूप में अशुभ रूप में। क्या बड़ा होगा? बड़ा होगा शुक्र ग्रह से संबंधित, बड़ा होगा देवगुरु बृहस्पति से संबंधित, बड़ा होगा न्यायमूर्ति कर्मफलदाता शनि से संबंधित। इन तीन ग्रहों से संबंधित कुछ बड़ा होने वाला है। विषय को प्रारंभ करता हूं। सर्वप्रथम आपसे निवेदन करता हूं कि यदि आपने अभी तक हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लें, बेल आइकन के बटन को भी दबा दें ताकि तुरंत और सारी इन्फॉर्मेशन पहुंच सके। दोस्तों, मैंने पूरे वर्ष 2023 का डिटेल में एक वार्षिक राशिफल शूट करके अपने चैनल पर अपलोड किया हुआ है, फेसबुक पर भी है, यूट्यूब पर भी है, आप सुन सकते हैं। बहुत अच्छा प्रोग्राम है, बहुत कुछ आपको उसमें सीखने को भी मिलेगा। शुरुआत करता हूं, आपके सामने डिस्प्ले में Kundli भी लगाई हुई है, नवंबर के बाद इस दिसंबर की, वर्ष 2023 के आखिरी महीने की। आपके लिए अच्छा रहे, उन्नतिवर्धक रहे, ये मेरी विशेष आपके लिए रहेंगी। दिनांक 16 तारीख को सूर्य ग्रह का राशि परिवर्तन होगा और वो धनु में चले जाएंगे और वृश्चिक को छोड़ देंगे। आपको यहाँ बैठे हुए भी दिखाई दे रहे होंगे वृश्चिक में, और इधर आ जाएंगे भाग्य पर। इसके अलावा मंगल ग्रह 16 नवंबर को, सॉरी 27 दिसंबर को मंगल ग्रह भी इधर धनु राशि में आ जाएंगे, इधर वृश्चिक राशि से निकल जाएंगे। बुध ग्रह दिनांक 13 दिसंबर से लेकर के और 28 दिसंबर तक इधर धनु राशि के अंदर वक्र चाल में रहेंगे, इनका वक्री रहना इस घर में ठीक रहेगा। इसके अलावा देवगुरु बृहस्पति पूरे महीने मेष में ही है और शुक्र ग्रह दिनांक 25 दिसंबर को वृश्चिक राशि में आ जाएंगे, इधर 8 नंबर में, इधर तुला से निकल के। तो यानी कि पहले 25 दिनों तक शुक्र का बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण रोल आपके जीवन के अंदर रहेगा, इसमें किंतु परंतु दो मत नहीं है। अब ये शुक्र ग्रह आपको चमकाएगा, ये शुक्र ग्रह मालव्य नाम के महापुरुष राजयोग से आपको चमकाएगा। डिटेल जानकारी देता हूं और शुरुआत करता हूं सबसे पहले मान सम्मान व यश वैभव की। बहुत उत्तम श्रेणी का रहेगा और इसका मूल रूप से कारण है क्योंकि स्वयं आपके शरीर पर बैठे हुए हैं गुरु महाराज, और 25 दिसंबर तक गुरु की और शुक्र का आपस में समसप्तक दृष्टि संबंध रहेगा, दो शुभ ग्रहों का। अच्छा होता है, दो शुभ ग्रह एक दूसरे को देखेंगे, दाम्पत्य जीवन को भी अच्छा करेंगे, व्यक्तित्व को भी अच्छा करेंगे, साथ में वैवाहिक जीवन को भी अच्छा करेंगे, व्यापारिक पार्टनर से सहयोग मिलेगा, दैनिक इनकम में इजाफा होगा। इस प्रकार के जो ग्रह गोचर हैं वो आपकी राशि के अंदर बनेंगे।
बात करते हैं वृषभ राशि के विषय में, ये बात करते हैं धन के विषय में, क्योंकि धन बड़ा महत्वपूर्ण है। यहाँ पर ये जो घर होता है दो नंबर लिखा है पैसे का है। इस घर की जो जिम्मेदारी है वो शुक्र के पास है। शुक्र खुद मालव्य राजयोग बना करके आपके दाम्पत्य जीवन पर बैठा है। इसका मतलब इस पूरे महीने आर्थिक रूप से जो ग्रह स्थिति है वो बहुत मजबूत रहने वाली है, इसमें कोई भी किंतु परंतु नहीं है। बखूबी अच्छा खासा धन आपके पास में आने वाला है, ये मैं आपको पूर्ण रूप से आश्वस्त कर देना चाहता हूँ। पारिवारिक सहयोग भी आपको मिलेगा और इसके अलावा आपको वाणी का सुख मिलेगा, यानी कि आप अपने व्यक्तित्व से, अपनी वाणी से, जितने भी स्पोक्स पर्सन हैं खाली वाणी से धन अर्जित करते हैं, उनको विशेष रूप से लाभ प्राप्त होगा। मैं अब आपसे बात करना चाहता हूं कि फिल्म लाइन का क्या होगा। तो ग्लैमर इंडस्ट्री से जुड़े लोगों के लिए भी दिन बहुत अच्छा रहेगा और काफ़ी उत्तम श्रेणी का रहेगा, इसमें कोई किंतु परंतु नहीं है। बात करता हूं आपके छोटे भाई बहन मित्रगण साहस पराक्रम की। इस घर का जो दायित्व है वो है बुध ग्रह के पास। बुध बड़े समझदार ग्रह हैं, खुद अपनी राशि को देख रहे हैं इधर नौ नंबर में बैठ करके सप्तम दृष्टि से। संतुलित साहस रहेगा और गले से संबंधित जो विकार हैं उनसे आप मुक्त होगे, उसमें एक बड़ा मेजर रिलीफ आपको प्राप्त होगा और आय में वृद्धि होगी सिंगर्स की, राइटर्स की और जो लोग बौद्धिक स्तर के कार्य करते हैं। अगर हम बात करें सुख साधनों की, तो इस घर का दायित्व आ जाता है चंद्र ग्रह के पास में। इस घर पर मिला जुला सा प्रभाव है, यानी कि प्रॉपर्टी रिलेटेड जो लेन देन है वो होते हुए नजर आ रहे हैं, ये मैं आपसे कहूँगा। यदि हम बात करें आपकी बुद्धि उन्नति की, संतान सुख की, नीति की, शास्त्र कला की, विद्वानता की, तो इस घर के मालिक हो जाते हैं सूर्यदेव और सूर्य ग्रह 16 दिसंबर को अच्छे होंगे। 16 तारीख के बाद आपको कोई विशेष लाभ प्राप्त होगा, जिसमें अकस्मात धन लाभ भी हो सकता है और साथ में संतान से रिलेटेड भी हो सकता है, भाग्य के अनुरूप हो सकता है। और इसके अलावा जो लोग बड़े पदों पर बैठे हैं उनके लिए, और जो लोग नीति का, शास्त्र का काम करते हैं, मैनेजमेंट का काम करते हैं, और या फिर बड़े अवसर हैं, और जो बच्चे कंपटीशन की या जिनका कोई इंटरव्यू है, ऐसे सब लोगों के लिए जो समय है वो बहुत उचित रहेगा और बहुत लाभदायक रहेगा। पर 16 तारीख के बाद बात करना चाहूँगा आपके स्वास्थ्य की। हेल्थ की जिम्मेदारी बुध ग्रह के पास आ जाती है और केतु बैठे हैं। अभी आपको ध्यान रखना है आगे आने वाले कुछ महीने तक कोई चोट, दुर्घटना, एक्सीडेंट का। इसके अलावा इस घर का मालिक बुध बनता है, वो पूरे महीने भाग्य पर रहेगा, तो यानी कि हेल्थ को लेकर के पिता के घर पर बैठ गया तो पिता के स्वास्थ्य पर बुरा प्रभाव आएगा और आपको एलर्जी से रिलेटेड, स्किन रिलेटेड प्रॉब्लम होती हुई नजर आ रही है।
बात करना चाहूँगा आपसे आपके सेवन्थ हाउस की, और ये घर होता है संतान का और ये घर होता है दैनिक जीवन का। बहुत ज़बरदस्त एक मालव्य नाम का महापुरुष राजयोग बना है। जी हाँ, मालव्य। ये राजयोग हमारे जीवन में बहुत ज़्यादा महत्व रखता है अगर बनता है तो, और आपके लिए बनाए, पूरे एक साल के उपरांत बनाए। मैरिज लाइफ को तो अच्छा करेगा ही, विदेशों से रिलेटेड भी काम कराएगा, इच्छा पूर्ति का वरदान भी मिलेगा, सोची हुई योजनाएं भी इंप्लीमेंट होंगी, विदेश यात्रा के और घर अपनी व्यापारिक समझौते के लिए, एग्रीमेंट्स के लिए ये जो शुक्र है वो बहुत अच्छा फल देगा। और ग्लैमर इंडस्ट्री से जुड़े लोगों को तो लिटरली बता रहा हूँ इतना अच्छा रिजल्ट देगा जो आपने कल्पना भी नहीं करी होगी। आप मुझे कमेंट करके बताएंगे कि पंडित जी बिल्कुल जैसा आपने बोला ऐसा हुआ। इसी प्रकार से आपका यही शुक्र जब यहाँ आएगा अष्टम भाव में, और तो अच्छा नहीं होगा 25 तारीख के बाद। तो 25 तारीख के बाद मैरिज लाइफ में कष्ट है, उससे पहले फर्स्ट 25 डेज अच्छा है। अगर हम बात करें आयु की, तो जिनको आयु से कष्ट चल रहा है, क्रॉनिक डिजीज़ चल रहा है, हॉस्पिटलाइज्ड हैं, बेड पर हैं, उन लोगों को पहले 15 दिनों तक ध्यान रखना है, उसके बाद कोई चिंता वाली बात नहीं है। मंगलिक दोष है, डबल मंगलिक दोष बना हुआ है मेष राशि वालों के लिए, जिसके कारण आपको स्वास्थ्य में परेशानी आना और इरिटेशन, गुस्सा बढ़ना, ऐसे योग यहाँ पर बनते हुए नजर आ रहे हैं। अगर हम बात करें आपके भाग्य की, क्योंकि भाग्य है तो सब कुछ है, तो भाग्य के अनुरूप आपका काम बन सकता है, क्योंकि भाग्येश गुरु आपके शरीर पर आकर के बैठेंगे। शरीर पर बैठेंगे तो भाग्य को मजबूती देंगे, पिता से सहयोग मिलेगा, धार्मिक जीवन में रुचि बढ़ेगी, कार्य सिद्ध होंगे, योजनाओं का इंप्लीमेंटेशन होगा, व्यक्तित्व बढ़ेगा, मान सम्मान बढ़ेगा। ये सारी की सारी चीज़ें आपको प्राप्त होंगी और बहुत ही शुभ रूप में प्राप्त होंगी, ये मैं आपसे कह देना चाहता हूँ। इसी प्रकार से यही अगर आपके कर्म की अगर हम बात करें, जो लोग सरकारी नौकरी में हैं या प्राइवेट सेक्टर में किसी बड़े पद पर बैठे हैं, डायरेक्टर हैं, सीईओ हैं, एमडी हैं, आपके लिए अच्छा रहेगा। अवसर आपको प्राप्त होंगे, शनिदेव मार्गी हो चुके हैं, या जो लोग लोहे से रिलेटेड, मेटल से, स्टील से रिलेटेड काम करते हैं, आपके लिए भी अच्छा रहेगा। बात करना चाहता हूँ आपके प्रॉफिट की, लाभ की। आपके लाभ के घर में, आपके विदेश के घर में, आपके बड़े भाई बहन के घर में, इस घर में शनिदेव बैठे हैं और शनि महाराज बड़े भाई के साथ तो रिलेशन खराब करेंगे, पर आपको बाहर ले जाएंगे, आपके लाभ की मात्रा को बढ़ा देंगे। अगर आप दालों को एक्सपोर्ट करते हो या आप कोई मेटल से रिलेटेड काम करते हो, बाहर एक्सपोर्ट इंपोर्ट से रिलेटेड, आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा, परिस्थितियां बहुत पॉजिटिव बनेंगी, ये मैं कहूँगा। तो ये मेष राशि का फल है। मुझे तकरीबन मेष राशि के लिए ये महीना अच्छा नज़र आ रहा है और इनफैक्ट दिनांक 27, 28, 29, 30 और 31, ये जो पाँच दिन रहेंगे मेष राशि में, ये तो बहुत ही अच्छे रहेंगे, क्योंकि आपकी राशि के मालिक भाग्य पे रहेंगे, आपकी बुद्धि उन्नति के स्वामी सूर्य वो भी भाग्य पे रहेंगे। तो एक तरीके से आपके लिए जाता हुआ वर्ष का आखिरी जो पाँच छः एक हफ्ता रहेगा वो बहुत उत्तम रहेगा। दोस्तों, अगर आप भी मुझे Kundli बनवाना, दिखवाना, पूजा पाठ रख देना चाहते हैं तो संपर्क कर सकते हैं। अभी आपसे इजाज़त चाहता हूँ। नमस्कार।